किसान भाइयों नमस्कार, मैं punit shishodia। किसान भाइयों, आज की इस वीडियो में हम एक ऐसे इंसेक्ट के बारे में बात करने वाले हैं जो हाल ही में दिल्ली के अंदर और हरियाणा के अंदर काफ़ी ज़्यादा देखा जा रहा है। और ये जो हमारी radish की क्रॉप होती है, यानी कि मूली की फसल को सबसे ज़्यादा डैमेज कर रहा है। मूली के पत्तों को डैमेज करता है, बुरी तरीके से खा जाता है। मूली को भी, यानी कि जो फ्रूट होता है उसको भी इसका जो लार्वा होता है डैमेज करता है, यानी कि इसका एडल्ट और लार्वा दोनों ही डैमेज करता है हमारे प्लांट को। उसके साथ साथ कुछ ये जो हमारे पत्ते होते हैं उसके कॉलीफ्लावर के, यानी कि फूल गोभी के जो पत्तों को भी ये कुछ खा करके नुकसान पहुंचाता है और ये बंद गोभी के को भी नुकसान पहुंचा रहा है। तो जो कीट की हम बात कर रहे हैं वो कर रहे हैं, इसका जो नाम है वो है striped flea beetle. तो striped flea beetle इसलिए कहते हैं, देखिए ब्लैक कलर का इंसेक्ट होता है, इसकी पिक्चर मैं आपको लगा देता हूँ स्क्रीन पे। तो इस पे ब्लैक कलर के जो इंसेक्ट है इस पे स्ट्राइप्स होती हैं, वाइट कलर की स्ट्राइप्स यानी कि धारियाँ होती हैं। तो बहुत छोटे आकार का ये कीट होता है। ये कीट क्या करता है, ये कीट हमारे जो पत्ते होते हैं, मूली के जो पत्ते होते हैं उनको खा करके डैमेज कर देता है, बुरी तरीके से छलनी कर देता है जो पत्ते होते हैं उनको। और देखिए इसका जो लार्वा होता है, यानी कि इसके जो एडल्ट होता है वो पत्ते खाता है, और जो इसकी मादा होती है वो जो सॉइल सरफेस होता है यानी कि ज़मीन की सतह पर अंडे देते हैं, और अंडे से लार्वा निकलता है जो रूट में एंटर कर जाता है, यानी कि जो हमारे मूली की फ्रूट होता है फ्रूट को खाकर डैमेज कर देता है। देखिए हमारी जो मूली की फसल है इसमें आप देख सकते हैं कि बुरी तरीके से जो पत्ते हैं वो प्रभावित हो चुके हैं, बुरी तरीके से इसने डैमेज किया है। लेकिन अभी आपको ये इंसेक्ट इसमें नहीं दिख रहा होगा क्योंकि हम ऑलरेडी स्प्रे ले चुके हैं और ड्रिंच भी ले चुके हैं। तो क्योंकि केवल यदि आप स्प्रे करेंगे तो कीट कंट्रोल नहीं होगा, इसके लिए स्प्रे और ड्रिंच दोनों ही इंपॉर्टेंट है, दोनों ही आपको करना पड़ेगा, तभी आप इस कीट को कंट्रोल कर पाएंगे। तो देखिए इसने पत्तों को भी बुरी तरीके से डैमेज किया है हमारी फसल में, आप देख पा रहे होंगे। और उसके साथ साथ देखिए फ्रूट के अंदर जो इसका लार्वा है उसने फ्रूट को बहुत बुरी तरह डैमेज किया है। हालांकि हम दोनों को कंट्रोल कर चुके हैं। तो देखिए इसको कंट्रोल हम स्प्रे से क्यों कंट्रोल नहीं कर सकते हैं केवल, क्योंकि बहुत सारे किसान भाई स्प्रे करते हैं तो कुछ समय के लिए स्प्रे में कंट्रोल हो जाता है, जो इसका एडल्ट हो जाता है वो कंट्रोल होता है, लेकिन जो अंदर लार्वा होता है सॉइल से, सॉइल के अंदर, उसका फिर वो कन्वर्ट होता है प्यूपा में, फिर वो एडल्ट में कन्वर्ट होकर वो बाहर आता है, फिर से पत्तों पर बैठता है। तो इसलिए इसको केवल स्प्रे से आप कंट्रोल नहीं कर सकते, इसके लिए आपको ड्रिंच देना पड़ेगा और स्प्रे देना पड़ेगा। दोनों को जब आप कंट्रोल करेंगे जब भी आप इसको अच्छे से कंट्रोल कर पाएंगे। तो देखिए आपको क्या करना है, यदि ये इंसेक्ट आपकी फसल में देखने को मिल रहा है तो आपको क्या करना है, पहला आपको स्प्रे लेना है, और स्प्रे जो इस पर बहुत अच्छा काम करता है वो करता है प्रोफेनोफोस 40% प्लस साइपरमेथ्रिन आता है 4% इसी फॉर्मुलेशन में। तो ये केमिकल स्प्रे में इस पे बहुत अच्छा काम करता है। तो एक आप इसका स्प्रे लें, 2 एम एल पर लीटर के हिसाब से स्प्रे लें, और स्प्रे के मात्र 3 से 4 दिन बाद, 4 दिन का आप वेट कर सकते हैं, 4 दिन बाद आपको फिर जो क्लोरोपोरिफोस आता है 20%, उसका आपको ड्रिंच देना, यानी कि पानी के साथ आप चला सकते हैं। एक एकड़ की क्रॉप है तो 1 लीटर उसके मात्रा को एक एकड़ की फ़सल में आप उसको पानी के साथ छोड़ सकते हैं तो उससे जो उसके अंदर जो लार्वा होता है वो कंट्रोल होता हो जाएगा। क्योंकि जो हमारा क्लोरोफोरिफॉस होता है उसके अंदर कॉन्टैक्ट स्टोमेट और फ्यूमिगेशन एक्शन होता है, यानी कि जो लार्वा है वो कॉन्टैक्ट में आएगा तो उसको मार देगा, उसके पेट में केमिकल जाएगा तो इसके अंदर स्टोमक एक्शन होता है तो भी मार देगा मार देगा। और ये फ्यूमिगेंट भी बनाता है, यानी कि ये फ्यूमिगेशन भी करता है, यानी कि ये वाष्प क्रिया द्वारा भी जो कीट है उसको ख़त्म करता है। तो इस तरीके से ये कीट के ऊपर बहुत अच्छा से आपको कंट्रोल मिल जाएगा। और जैसे ही फिर आप ड्रिंच कर दें, आपने पहला स्प्रे किया, चार दिन बाद आपने क्लोरोपोरिफोस का ड्रिंच दिया, फिर आपको एक स्प्रे लेना है, उसके चार से पाँच पाँच दिन बाद एक प्रोफेनोफोस का ही आप स्प्रे ले सकते हैं यदि ज़्यादा अटैक है तो जो कीट आप देखेंगे पूरी तरीके से कंट्रोल हो जाएगा। तो इस तरीके से आप इसको कंट्रोल करेंगे तो कंट्रोल हो जाएगा, अदरवाइज ये स्प्रे से केवल कंट्रोल नहीं होगा। और इमीडिएट आप इसको कंट्रोल करें, इमीडिएट आपकी फसल में दिखाई दे रहा है तो स्प्रे करें, ड्रिंच करें, वरना जो आपका फ्रूट है वो भी डैमेज कर देता है ये फ्रूट को बुरी तरीके से, जिसका मार्केट प्राइस जो मार्केट वैल्यू है वो जीरो हो जाती है। तो इसलिए आपको इस पर बहुत ही जल्दी से ध्यान देने की ज़रूरत है और बहुत तुरंत इसको कंट्रोल करने की आवश्यकता है। तो इस तरीके से आप कंट्रोल करेंगे, आसानी से आप कंट्रोल कर पाएंगे। और ये आपको जो हमारी गोभी की फसल है, बंद गोभी के अंदर, फूल गोभी के अंदर, उनमें भी ये हमें देखने को मिल सकता है। तो उसके लिए आपको स्प्रे देना है, स्प्रे से ही कंट्रोल हो जाता है, और नहीं होता है तो आप ड्रिंच भी दे दें और स्प्रे भी दे दें तो आसानी से इस कीट को कंट्रोल कर पाएंगे। तो उम्मीद है किसान भाइयों जो आज की जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा फार्मर के साथ इसे शेयर कीजिएगा ताकि उन तक भी ये जानकारी पहुंच सके। मिलूंगा आपको एक और नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। आप अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा। धन्यवाद।